जय श्री राम। सिंह राशि के दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का आपके ही दैनिक राशिफल में। मैं हूं आचार्य के तिवारी, आपका राशिफल लेकर हाजिर हैं। दोस्तों, बात करेंगे शुक्रवार 26 जुलाई का दिन आपके लिए कैसा रहेगा। तो आइए राशिफल से पहले आज के पंचांग के बारे में जानते हैं। आज शुक्रवार 26 जुलाई 2024, श्रावण कृष्ण पक्ष की षष्ठी तिथि, विक्रमी संवत 2081। आज का सूर्योदय पाँच बज के उनतालीस मिनट पर होगा, तो यहाँ आज का सूर्यास्त सात बज के सोलह मिनट पर होगा। आज के दिन चंद्रमा पूरे दिन मीन राशि में गोचर करेंगे। आज जिन बच्चों का जन्म होगा उनकी राशि मीन होगी। बात करेंगे आज के शुभ मुहूर्तों की, तो आज ब्रह्म मुहूर्त रहेगा चार बज के सोलह मिनट से चार बज के अंठावन मिनट तक। अभिजीत मुहूर्त रहेगा बारह बजे से बारह बज के पचपन मिनट तक। विजय मुहूर्त रहेगा दो बज के चौवालीस मिनट से शाम तीन बज के अड़तीस मिनट तक। आज के दिन अमृतकाल का समय रहेगा दस बज के तीन मिनट सुबह से लेकर सुबह ग्यारह बज के बत्तीस मिनट तक। आज सर्वार्थ सिद्धि योग भी बना हुआ है दोपहर बाद दो बज के तीस मिनट से लेकर सत्ताईस जुलाई को पाँच बज के चालीस मिनट सुबह तक। आज अमृत सिद्धि योग बना हुआ है दो बज के तीस मिनट से लेकर सत्ताईस जुलाई को पाँच बज के चालीस मिनट सुबह तक। आज रवि योग बना हुआ है, उसका भी समय यही रहेगा दोपहर बाद दो बज के तीस मिनट से लेकर सत्ताईस जुलाई को पाँच बज के चालीस मिनट सुबह तक। तो ये थे आज के शुभ मुहूर्त। इन शुभ मुहूर्तों में आप कोई भी अच्छे कार्यों की शुरुआत कर सकते हैं। आज का राहु काल का समय रहेगा दस बज के पैंतालीस मिनट सुबह से लेकर दोपहर बाद बारह बज के सत्ताईस मिनट तक। राहु काल के समय किसी भी शुभ और अच्छे कार्यों की शुरुआत ना करें। अब आइए जान लेते हैं आपके राशिफल के बारे में। तो सिंह राशि के दोस्तों, आज का दिन आपके लिए खुशियों की बौछार लेकर आएगा। आप बिजनेस में कोई बड़ा जोखिम ना लें। आपको घर व बाहर लोगों से शुभ सूचना सुनने को मिल सकती है। माताजी से समस्याओं को लेकर बातचीत कर सकते हैं। प्रेम जीवन में कुछ तनाव तो रहेगा, लेकिन फिर भी आप अपने रिश्ते को बेहतर बनाने की कोशिश करेंगे। ससुराल पक्ष के किसी व्यक्ति से कोई लड़ाई झगड़ा हो सकता है, इसलिए आपको थोड़ा सा सावधान भी रहना होगा। आज का दिन आपके लिए तरक्की दिलाने वाला साबित होने वाला है। आप अपने मन में ईर्ष्या की भावना बिल्कुल ना रखें, नहीं तो समस्याओं में भी आ सकते हैं। इस दौरान आपको अपने कामों को लेकर टेंशन बनी रहेगी। परिवार में यदि किसी सदस्य की सेहत कमजोर चल रही है तो उसमें भी बेहतर सुधार देखने को मिलेगा। आपके घर किसी अतिथि का इस दौरान आगमन भी हो सकता है। आपको लेन देन से संबंधित मामलों को लिखा पढ़ी करके निपटाना होगा। आप संतान के लिए आज के दिन कोई उपहार भी लेकर आ सकते हैं। सिंह राशि के दोस्तों, आज का दिन नौकरी में कार्यरत लोगों के लिए दिन अच्छा रहेगा, क्योंकि उन्हें किसी नई नौकरी की प्राप्ति हो सकती है। आपको किसी विपरीत परिस्थितियों में भी धैर्य बनाए रखने की आवश्यकता है। आपकी कोई मूल्यवान वस्तु यदि खो गई है तो वह भी आपको मिल सकती है। आपको अपने इनकम को बढ़ाने के कुछ नए रास्ते मिलेंगे जिन पर चलना आपके लिए अच्छा साबित होगा। आप अपने मन में नकारात्मक विचारों को न आने दें। इसके साथ ही आज का दिन आपके लिए कुछ बेवजह की उलझने भी लेकर आएगा। आप अपने से ज़्यादा औरों के कामों को लेकर व्यस्त रहेंगे। भाग दौड़ अधिक रहेगी। आपकी वाणी की सौम्यता बनी रहेगी, जिससे आपके मित्रों की संख्या में भी इजाफा होने वाला है। प्रेम जीवन जी रहे लोगों का कोई पुराना साथी आज वापस आ सकता है।
आज के दिन अपनी सेहत पर पूरा ध्यान देना होगा। आप अपने आसपास रह रहे लोगों का भरोसा आसानी से जीत पाएंगे। खान पान से संबंधित यदि कोई समस्या आपको लंबे समय से परेशान कर रही थी तो आप उस पर ध्यान दें। आप अपने घर किसी नई वस्तु को लेकर भी आ सकते हैं। साथ ही आप अपने कामों को लेकर थोड़ा परेशान रहेंगे। आप अपने जीवन साथी से संतान के करियर को लेकर भी बातचीत कर सकते हैं। सिंह राशि के दोस्तों, आज का दिन आपके लिए कुछ मामलों में बहुत ही फायदेमंद साबित होने वाला है। आज क्योंकि ससुराल पक्ष से यदि आपने कोई धन संबंधित मदद मांगी थी तो वह भी आपको मिलने की संभावना है। आपका मन इधर उधर के कामों में लगेगा, लेकिन फिर भी इसका असर आपके कामों पर नहीं दिखाई देगा। इनकम में वृद्धि होने की पूरी संभावना है। आप किसी प्रॉपर्टी में यदि हाथ डालेंगे तो उसमें कुछ बाधा आ सकती है, लेकिन फिर भी वह आपको मिल जाएगी। माता जी को कोई पैरों में दर्द आदि जैसी समस्या भी देखने को मिल सकती है। साथ ही आज का दिन आपके लिए आर्थिक मामलों में अच्छा रहेगा। आपकी इनकम के सोर्स बनेंगे। व्यवसाय में आप अपनी सोच का अच्छा लाभ उठा पाएंगे। यदि आपने कोई निर्णय जल्दबाजी में लिया है तो वह आपको निर्णय बार बार परेशान कर सकता है। संतान की पढ़ाई लिखाई में समस्या बनी रहने के कारण उनके व्यवहार में भी कुछ बदलाव होगा, जिससे आपको परेशानी होगी। तो सिंह राशि के दोस्तों, ये था आज आपका राशिफल। कल फिर से एक नए राशिफल के साथ हम आपके साथ होंगे। तब तक के लिए जय श्री राम।